Hello dear students, आज से हम ट्वेल्थ स्टैंडर्ड ECONOMICS पढ़ना स्टार्ट करेंगे। Twelfth standard ECONOMICS is consisting of 11 chapters. इन 11 चैप्टर्स में से कोई चैप्टर्स ऐसे हैं जिनमें there is lots of data which we will learn in the class itself, और कुछ चैप्टर्स ऐसे हैं जिनके लिए हमको पॉइंट्स लर्न करके और उसके अंदर का एक्सप्लेनेशन लिख के, आ, हमारा काम हो जाएगा। I will repeat, twelfth standard ECONOMICS के काफ़ी सारे चैप्टर्स ऐसे हैं जिनके लिए हमें डेटा लर्न करना होगा और कुछ चैप्टर्स ऐसे हैं जिनमें हम थ्योरी कॉन्सेप्ट्स करेंगे। So today we are going to start with twelfth standard ECONOMICS chapter number 3, money and inflation. मैंने आप सबको इंट्रोडक्शन क्लास में ये बताया था कि ECONOMICS का लास्ट 2 साल का बोर्ड का पेपर में they don't have followed the blueprint as prescribed by board. That is, paper के अंदर ऐसा फिक्स नहीं है कि कौन से चैप्टर में से लॉन्ग आंसर आया है और कौन से चैप्टर में से 2 या 3 मार्क्स के क्वेश्चन आए हैं। बोर्ड का जो फर्स्ट पेपर हुआ था मार्च 2017 विद द न्यू 18 विद द न्यू कोर्स, उस पेपर में ब्लूप्रिंट एग्जैक्टली फॉलोड था। अकॉर्डिंग टू दैट ये चैप्टर में से बोर्ड की ब्लूप्रिंट में we have 1 MCQ, 1 2 mark answer and 1 5 mark long answer. But मैं आपके साथ अब एक छोटा सा पॉइंट शेयर करता हूं। अगर हम कोई भी चैप्टर के अंदर दिए हुए गिवन लॉन्ग आंसर्स को अच्छे से प्रिपेयर करते हैं, so if those are asked in short answers that is 3 और 2 मार्क्स, तो भी हम वो उसमें से फ्रेम करके लिख सकते हैं। And if we prepare our long answers properly तो ऑटोमेटिकली हमारे एमसीक्यू वन लाइनर्स भी सही से प्रिपेयर हो ही जाएंगे। सो, हम कोई भी चैप्टर के अंदर अपने लॉन्ग आंसर पोर्शन पे सबसे ज़्यादा फोकस करेंगे। Now those students who may be in the dilemma, या कोई ऐसे स्टूडेंट हो सकते हैं जिनको ऐसा ना पता हो कि हम अपने क्लास के पैम्पलेट में से डायरेक्टली क्यों पढ़ रहे हैं, तो मैं आपके साथ ये शेयर करना चाहता हूं कि हमने हमारे क्लास का जो पैम्पलेट बनाया है उसको बनाने का प्रोसीजर सिंपल ऐसा है कि we just got the whole text book got typed ready.
हमने पूरा टेक्स्ट बुक रेडी कर लिया, देन टेक्स्ट बुक में दिए हुए क्वेश्चंस को ही हमने क्वेश्चन के नाम पे लिख के उसके नीचे टेक्स्ट बुक का ही आंसर लिखा है। सो इन अ वे आप भले हमारे साथ पढ़ पैम्पलेट में से रहे हैं, but in a way you are studying from text book only. इसका लैंग्वेज, इसका कंटेंट, इसके points ditto to ditto, same to same Gujarat state text book के हैं। अपार्ट फ्रॉम that, इसके अंदर लिखा हुआ जो कंटेंट है वो आपको क्वेश्चन आंसर फॉर्मेट में मिलने की वजह से आपके लिए वो लर्न करने में इजी हो जाता है। फिर हमने कुछ क्वेश्चंस को 2 मार्क क्वेश्चंस में कन्वर्ट किया है, कुछ में से एमसीक्यूज बनाए हैं, कुछ में से वन लाइनर्स बनाए हैं। At the same time textual exercise का कोई भी क्वेश्चन यहाँ पेंडिंग नहीं रहता है। So now let us start with the detail study of the chapter after getting this much introduction. So chapter का नाम है money and inflation. Let us now understand what this name signifies. ये मीनिंग, इस नेम का मीनिंग क्या है? Okay, when I say money, अब इंसान का स्वभाव ऐसा होता है जब उसके सामने कोई वर्ड आता है तो उसके मन में उस चीज़ की इमेज बन जाती है। तो ऑब्वियसली अब मैं गेस कर पा रहा हूं आपके मन में गांधी बापू वाले जो हमारे कंट्री में चलने वाले सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज़ है, गांधी बापू का फोटो है जिस पे, वो चीज़ का आपके मन में फोटो आ चुका होगा। यस, मैंने भी सही गेस किया है और आप भी सही गेस कर रहे हो। मैं हमारी करेंसी नोट्स की बात कर रहा हूँ। व्हेन आई से मनी, आपके माइंड में सीधा करेंसी नोट्स का फोटो बन रहा होगा। So you know the concept of money, तो उसके बारे में मैं थोड़ी देर के बाद बात करता हूँ। व्हेन आई से INFLATION, INFLATION इसको सुन के आपके मन में क्या इमेज बन रही है? आ, यस सर, ये वर्ड मेरा सुना हुआ है। INFLATION का मतलब सर होता है महंगाई। ओके, जो कह पा रहे हैं तो अच्छी बात है, जो नहीं कह पा रहे उनको मैं ऐसे इलस्ट्रेट कर दे रहा हूँ। हर एक के पास एक कहानी होती है कि जब मैं छोटा होता था तो ये चीज़ मैं इतने रुपए की लेता था, अब मैं बड़ा हो गया हूँ तो ये चीज़ इतने की मिल रही है। मैं आपके ज़माने के हिसाब से ही बात कर लेता हूँ। आपने जब एक जो 10 रुपये वाला डेयरी मिल्क आप खरीद रहे हो आज, वो 10 रुपये वाला डेयरी मिल्क किसी ज़माने में उतना सा डेयरी मिल्क तो 5 रुपये का होता था। अच्छा, मेरे ज़माने में शायद 20 वाला जो डेयरी मिल्क है उतनी पैकिंग 5 में आती थी। आज 10 रुपये वाला डेयरी मिल्क ऐसा होता है, कब खुला कब पूरा हो गया पता ही नहीं चला। यस, अब ठीक है 10 रुपये में बेचना है तो, तो क्वांटिटी इज लेस, बट जब कोई चीज़ के रेट कंटिन्यूसली बढ़ते जाते हैं तो उसे INFLATION कहते हैं। So once now you are clear with the meaning of basic meaning of money and INFLATION, हम इस चैप्टर के डिटेल में चलते हैं।
All of you, money, money एक ऐसी चीज है जो हमें लेन देन में काम आता है। It is the thing which we use for, for buying different goods and services. ये वो चीज है जिसको हम लेन देन में काम लगाते हैं। पैसा दे, तेरे काम की चीज ले, और अगर आप बिजनेसमैन हो तो आप कहते हो पैसा दे दो तो अपने काम की चीज ले लो। It is give and take is today possible with the help of money. तो हम अब इसके थोड़े पास्ट में चलते हैं। क्या दुनिया इसी तरह से स्टार्ट हुई थी? क्या चीजें पैसे के लिए दी और ली जाती थी? नहीं। शायद अब आपको याद आ जाना चाहिए, आपने कहीं कोई छोटे स्टैंडर्ड में ये जरूर पढ़ा होगा, वर्ड सुना हुआ होगा, और आप सही गेस कर रहे हो, मैं बार्टर वर्ड के बारे में अब बात करने वाला हूं। बार्टर, बार्टर एक ऐसा सिस्टम था जहां पैसे का कोई अस्तित्व नहीं था। लोग पैसा नहीं यूज करते थे। गुड्स के बदले में गुड्स और सर्विसेज के बदले में सर्विसेज, या गुड्स के बदले में गुड्स एंड सर्विसेज, सर्विसेज के बदले में goods and services, that is कोई भी एक चीज के बदले में कोई दूसरी चीज आपस में एक्सचेंज किया करते थे। सो, पैसे का जन्म हुआ, उसके पहले का जमाना है Barter system. सो अब हमारा भी इस चैप्टर का फर्स्ट आंसर है, what do you mean by barter system? Sir अब वो हम पढ़ के क्या करेंगे? ऑल ऑफ यू, आप अगर ये चीज़ जानते हैं कि कोई चीज़ आने के पहले क्या था या वो चीज़ में क्या प्रॉब्लम थे, तो कौन सी नई चीज़ इवॉल्व हुई, तो शायद एक ऐसा ज़माना आएगा जिसमें आप इसका भविष्य का कोई नया वर्जन दे रहे हैं। मैं आपको ऐसा बता दूं कि कहीं ना कहीं गूगल कंपनी में काम करने वाले लोगों ने भी Barter system पढ़ा होगा, तो उन्होंने भी पढ़ा होगा बार्टर में क्या पंगे हैं, फिर उन्होंने भी पढ़ा होगा मनी कैसे आया, फिर उन्होंने भी देखा कि बैंक्स कैसे चल रही हैं। तो आज उन्होंने दुनिया को पेटीएम, गूगल पे जैसे नए कॉन्सेप्ट भी दिए हैं। लाइक हर वो जो चीज़ नई आती है वो पास्ट की कोई चीज़ का डेवलपमेंट होता है। So it is very important to study पहले क्या था और उसमें क्या तकलीफें थी। सो, हमारा फर्स्ट आंसर है what do you mean by barter system and what were the limitations of barter system. All of you note this very clearly. Meaning of barter system and limitations of barter system is very IMP 5 mark answer for board exam. इस चैप्टर में इन ऑल तीन फाइव, फाइव मार्क आंसर हैं। आज हम फर्स्ट आंसर करेंगे एंड सिमिलरली इसी पैटर्न में हम दूसरे फाइव फाइव मार्क के आंसर आने वाले सेशंस में करते जाएंगे and we will cash these 5 marks for ourself. So now let us start with the first answer. All of you, अब आपको आपकी स्क्रीन पे हमारे इस चैप्टर का फर्स्ट आंसर दिख रहा है।
In the first answer, let us read the question first. Question 1 says, define barter system and explain limitations of barter system. I said, define barter system and explain limitations of barter system. जब इस तरह का कोई भी क्वेश्चन आपको बोर्ड एग्जाम में मिलता है, सो आप सबसे पहले उसका इंट्रोडक्शन पैरा यानी डिफाइन पैरा पे ध्यान देंगे। सो let us start. हम कॉमन सेंस की लैंग्वेज में बात करें, अगर हम कॉमन टर्म्स में बात करें तो यस, Barter system क्या होता है? तो Barter system होता है where we give something and in exchange we get some other thing and there is no role of money. तो बस हम डिफाइन के लिए भी उसी चीज को यूज करेंगे। In define we'll write, let us see that, uh, answer itself. The system of exchange where goods or services are directly exchanged for other goods or services without using a medium of exchange such as money is called barter system. Okay, barter system अभी चलता है? Obviously not. Barter पुराने जमाने का सिस्टम है, तो इसके लिए इसकी डेफिनेशन के पास में लिखा हुआ है this is an olden system. ये एक पुराने जमाने का सिस्टम है, अभी चलता नहीं है। So let us revise this once again, और आप इसको मेरे साथ बोलते बोलते स्क्रीन से देख के बोलिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, देखते देखते इसको लर्न करेंगे। It says the system of exchange where goods और services are directly exchange for other goods और सर्विसेज। मैं इसके टुकड़े कर रहा हूं, आप टुकड़ों को अच्छे माइंड करिएगा। The system of exchange where goods और services are exchange, this is part 1। आप लिख सकते हैं नोटबुक में, आपको ज्यादा अच्छे से याद होगा। The system of exchange where goods और सर्विसेज आर एक्सचेंज। आगे का पार्ट पे आते हैं, फॉर अदर गुड्स और services, this is part 2, for other goods और services. Part 3, without using a medium of exchange, यानी कोई भी और बीच में मीडियम ऑफ एक्सचेंज नहीं है, पैसा नहीं है। Such a system of exchange is called barter system. तो क्या Barter system अभी चलता है? नहीं चलता है। Barter system पुराने जमाने में चलता था, तो this is an olden system. Let us read ahead. इसमें लिखा हुआ है in the olden time people lived a simple village life and they had less needs. हाँ, आज के ज़माने में कहाँ लोगों की नीड्स लेस रही हैं। हमको जिंदा रहने के लिए क्या नहीं चाहिए? सुबह से लेकर रात तक हमारे कितने सारे वांट्स होते हैं। पुराने ज़माने में लोग गांव में रहते थे, एकदम सिंपल सी ज़िंदगी जीते थे, तो उनको ज़्यादा नीड्स होते नहीं थे। They carried out agricultural exchange, यानी खाना पीना जीना, उसके अलावा उनको कुछ आता था नहीं। तो I, I repeat, they carried out simple village life and they had very less needs. So what, अगर लेस नीड्स थे और एकदम सिंपल सा ज़िंदगी चलता था, So the exchange of goods and services was carried out and it was sufficient. मैं ये पैरा फिर से पढ़ लेता हूँ। In the olden times people lived a simple village life, they had less needs, they carried out agricultural exchange and exchange of goods and services which was sufficient for their livelihood. Okay, screen पे लिखा हुआ एग्जाम्पल तो वो भी पढ़ सकते हैं जिनको स्क्रीन दिख रही है, मतलब मैं आप कोई भी पढ़ सकते हैं। आप अपने मन में इसके पहले एक और एग्जाम्पल सोच लीजिए, Barter system क्या होगा। यस, आप सही गेस कर रहे हो। समझो कि आपका एक फ्रेंड है, उसके पास, अ, एक ऐसा कोई चीज़ है, से suppose he is having the Amazon Prime membership और आपके पास डिज्नी हॉटस्टार का मेंबरशिप है, तो क्या होता है पता है, आप उसने एक मेंबरशिप लिया है, आपने दूसरा मेंबरशिप लिया है, आप एक काम करते हो, कभी थोड़ी देर के लिए आप उससे उसका मेंबरशिप का यूज़र आईडी पासवर्ड पूछ लेते हो, आप अपना मेंबरशिप का यूज़र आईडी पासवर्ड उसको दे देते हो। तो क्या हो गया, यहाँ आप जब आपने डिज्नी नहीं खरीदा था तो भी आप डिज्नी एंजॉय कर रहे हो, और आपके फ्रेंड ने अमेजॉन नहीं खरीदा था तो वो भी अमेजॉन एंजॉय कर रहे हैं। So you are taking the benefit of services without paying to someone. आप ये अंदर अंदर एक्सचेंज करके यूज कर रहे हो, तो it is mutual exchange. Sir एकदम पुराने ज़माने का क्या होगा? पुराने ज़माने का तो यहीं पढ़ लेते हैं ना। They say a farmer cultivating wheat would keep a part of wheat sufficient for his family. एक फार्मर जो वीट उगाता है उसको अपने घर चलाने के लिए अपने लिए जितना वीट चाहिए वो उसमें काम चला लेता है, उतना रख देता है, and he would exchange the remaining wheat. वो अपना दूसरा वीट बाजार में ले जाएगा to exchange it for rice, cloth, shoes, maybe any other thing that he needs. Similarly shoe maker जो रहेगा उसको अगर क्लोथ्स चाहिए या फूड चाहिए तो वो अपने शूज देके उसके बदले में वो ले आएगा। टीचर यूज टू गेट, अब मेरी बात आई है, थोड़ा ध्यान से सुनिएगा। Teacher used to get food in exchange of knowledge to the artist would be patronized for their entertaining art. तो टीचर्स जब अपना नॉलेज शेयर करते थे तो लोग बदले में उन्हें कुछ ना कुछ दे जाते थे, गुड्स देते थे, और आर्टिस्ट भी जब अच्छा परफॉर्मेंस देते थे तो they were patronise, patronise is rewarded for their good skills. अब सर Barter system बहुत अच्छा था, थ्योरी में सुनने में हर चीज़ अच्छी लगती है, इजी भी था, बट बहुत सारे प्रॉब्लम्स थे। अब मैं एक काम कर रहा हूँ, आ, मैं चाहता हूँ मैंने स्क्रीन पे लिमिटेशन लाऊं। जब मैं स्क्रीन पे लिमिटेशन एक एक करके आपके सामने लाऊं, उसके पहले आप थोड़ा सोच लीजिए सर इस सिस्टम में क्या प्रॉब्लम रहते होंगे। यस, हम गेस करना स्टार्ट करते हैं। आपको लग रहा है कहीं इस सिस्टम में ऐसा होता होगा कि, अ, मुझे कुछ देना है, बदले में आपको कुछ देना है, लेकिन आप जो चीज़ दे रहे हो बदले में आप मेरी वाली चीज़ जितनी मांग रहे हो वो मेरी वाली चीज़ का आधा हो रहा है, और मैं मेरी आधी चीज़ देना नहीं चाहता, मैं मेरी आधी चीज़ नहीं देना चाहता। सर नहीं देना चाहते मतलब इट्स माई चॉइस। अच्छा एक मिनट, ऐसा भी तो हो सकता है मेरी वाली चीज़ आधी हो ही नहीं सकती।
सर क्या आधा नहीं हो सकता? मैं फर्नीचर मेकर हूँ, मैं फर्नीचर बनाता हूँ, आप आए हो मेरे पास कि ये 100 केजी गेहूँ ले लो, बदले में आप मुझे एक पूरा टेबल और चेयर का सेट दे दो, ठीक है। तो मैं उसको बोलता हूँ कि चलो ठीक है, तो आप 100 केजी लाओ, बट मेरा तो इसका प्राइस 200 केजी है, खाली टेबल ले जाओ, खाली चेयर ले जाओ। अच्छा रुको, एक काम करो, आधा टेबल ले जाओ, आधा चेयर ले जाओ। यार it is not making any sense to that person. अगर उसको एक्सचेंज करना है तो उसको मेरी चीज़ पूरी लेनी पड़ेगी। सो यहाँ देयर इज अ ट्रबल कि एक्सचेंज नहीं हो पा रहा है। I said exchange नहीं हो पा रहा है क्योंकि आपको जो चाहिए वो आधा नहीं हो पा रहा है, कई बार ये पंगा हो रहा है। अच्छा दूसरा पता है, अ, यहाँ लोगों के जब बहुत सारे चॉइसेस आने लगे, पीपल हैव डिफरेंट चॉइसेस कि मुझे ये चाहिए, वो चाहिए, ऐसा चाहिए, वैसा चाहिए, तो क्या, अ, आमने सामने वांट मिलना भगवान के जितना मिलने जैसा डिफ़िकल्ट हो गया कि लाइक आप ढूंढिए बाजार में जाके आपकी चीज़ ले ले, बदले में ऐसा इंसान मिलना हो गया difficult. So this is the first difficulty. अच्छा फिर इससे ही कुछ जुड़ा हुआ है, थोड़ा समझने की कोशिश करते हैं। अच्छा आपको पता है, अ, इस सिस्टम में ऐसा भी हो सकता है कि, अ, कोई जो गुड्स आपके पास बच जाते हैं उनको आप संभाल के नहीं रख सकते, या आपके गुड्स पैरिशेबल हैं वो खराब हो जाएँगे, या आपने एक्स्ट्रा में एक्सचेंज में गुड्स ले लिए तो फिर अब उनको कैसे संभाल के रखना is a big trouble. And at the same time शायद कुछ ऐसा भी तकलीफ हो सकता है कि हर एक इंसान के लिए रेट अलग-अलग हो, क्योंकि कोई कॉमन मेजरमेंट तो है नहीं कि ये चीज़ कितने का है। So now let us start discussing this limitations in detail. अब आपके स्क्रीन पे एक-एक करके लिमिटेशंस आएँगे and will proceed accordingly. Let us start discussing limitations of barter system. Screen पे देखें, before limitations we have one introduction para. ये जो इंट्रोडक्शन पैरा है इसमें से हम एक वन लाइनर आंसर डेवलप करेंगे। Let us see the introduction para. Increase in population and socio economic development resulted in increase in change in demand, making them more specific. अब आप मुझे इस क्वेश्चन का आंसर करिएगा, मैं एक वन लाइन आंसर पूछ रहा हूं, नोट दिस क्वेश्चन और उसका आंसर भी आप लिख दीजिएगा, आपको मजा आ जाएगा। It is what made demands of people more specific. लोगों की डिमांड्स बहुत स्पेसिफिक कब से और क्यों हो गई? So the answer is increase in population. जब पॉपुलेशन बढ़ा एंड सोशो इकोनॉमिक डेवलपमेंट हुआ। Sir socio economic development, society develop हुआ, लोगों के पास बहुत पैसा आ गया, तो अब उन लोगों के नीड्स उसके हिसाब से चेंज हो गए।
So I am repeating, increase in population and socio-economic development resulted in increase in change in demand. लोगों की डिमांड्स बढ़े and the demand became more specific. और अब क्योंकि डिमांड हो गए ज़्यादा स्पेसिफिक तो बार्टर में होने लगे प्रॉब्लम। तो आगे का लाइन भी वही लिखा हुआ है। I am clear, you are also clear. हमारा एक वन लाइन आंसर रेडी हो चुका है। Why demands of people became more specific. So people का डिमांड हो गया ज़्यादा specific, people's demand became more specific with increase in population and socio economic development. Now as a result, क्योंकि डिमांड स्पेसिफिक हो गए, डिपेंडेंसी ऑन Barter system वो आ गया। जैसे Barter system डिपेंड करता था mutual exchange decrease and personal needs increase. So again one another one line answer, rise in industrialization, urbanization, division of labor and specialization made barter system limited. My all smart students, ये जो आपने अभी एक वन लाइन आंसर मेरे से सुना है, ये वन लाइन आंसर को अच्छे से फोकस करना। ये वन लाइन आंसर एकदम वन मार्क आपको क्लियर दिखा सकता है एग्जाम में। What were the main limitations of barter system और why barter system got failure, barter system क्यों फेल हुआ, तो आंसर आता है increase in industrialization, urbanization, division of labour and specialization made barter system limited. Okay, now हम पॉइंट वाइज डिस्कशन पे आगे बढ़ते हैं। We'll go to point number 1. It is barter system में पहला problem. Let us see the para. Uh, तो Barter system less applicable और लेस इम्प्रैक्टिकल हो गया. It's impract-, sorry, impractical हो गया. Limitation of barter system are as under. First is issue of mutual adjustment of want, that is double coincidence of want. Okay, word को समझते हैं, पॉइंट को समझते हैं. Double coincidence of want. Double coincidence, incidence is to occur, coincidence is to occur together. Double coincidence, I am repeating, incidence is to occur, coincidence is to occur together. So double coincidence यानी कोई चीज का आमने सामने टैली हो जाना। सर एग्जांपल देंगे? यस। सपोज मुझे वीट देके आपसे राइस लेने हैं, तो मुझे आप मिलने चाहिए जो आप ऐसे इंसान हैं जिसको राइस देके बदले में वीट लेना है। Illustrating again, suppose I want to teach and I want shoes, so I should get a student who wants to give shoes and study with me. तो आमने सामने वांट टैली होना चाहिए, उसे कहते हैं double coincidence of want. So it is issue of mutual adjustment of want, इसका दूसरा ही नाम है आमने सामने वांट टैली होना। It is issue of mutual adjustment of want, आमने सामने वांट का टैली हो जाना। So let us start reading, आपको सब पता चल जाएगा। It says with socio economic development needs of people increase. जब समाज डेवलप हुआ और लोगों की वांट्स बढ़ गई, So the wants change continuously, wants बढ़ने लगी। This made economic system complicated, economy हो गई कॉम्प्लिकेटेड। लोगों को ऐसे लोग सामने मिलना बहुत डिफिकल्ट फील होने लगा, जिसको मेरे को मेरी चीज़ देनी है तो किसको मेरी चीज़ एटलीस्ट लेनी हो यार, ऐसा कोई मिल तो जाए। So for example, those who had rice to exchange for wheat did not need wheat. अब क्या नखरे आ गए लोगों में, मेरे पास राइट है तुझे वीट देना, वीट मेरे पास राइस है तुझे राइस लेना है, बट तू क्या दे रहा है, वीट दे रहा है, नहीं चाहिए जा हट। अब आप हट बोल दोगे तो एक्सचेंज नहीं होने वाली। तो क्या हमें ऐसा कोई बंदा चाहिए जो हट ना बोल के मुझे ऐसे बोले आ जा यार तू मेरी चीज़ ले ले मैं तेरी चीज़ ले लेता हूँ। For example, those who had rice to exchange for wheat did not need wheat but cloth for the barter, while on the other end the one who had cloth did not wanted rice but wanted ghee in exchange. अब क्या हो गया, ये हो गया लव ट्रायंगल जैसा, A loves B, B loves C, C loves D and D loves someone else. तो क्या यहाँ किसी का भी काम होने वाला नहीं है, कोई म्यूचुअल एडजस्टमेंट नहीं हो रहा। Thus, there was a difficulty in establishing a need for each other's goods. आमने सामने wants tally नहीं हो रहे थे to make barter possible, making it a challenge to establish a barter between indivisible and divisible things. Indivisible, divisible things मैंने अभी-अभी समझाया था। कई कोई चीज़ें ऐसी होती हैं जिनको आधा किया जा सकता है और कई चीज़ें ऐसी होती हैं जिनको आधा नहीं किया जा सकता, तो बार्टर उनमें भी एक प्रॉब्लम था। So now we are done with the first point. Barter का पहला प्रॉब्लम था issue of mutual adjustment of wants. आमने सामने वांट्स का टैली होना बड़ा डिफिकल्ट हो गया था। Now let us start with point number 2. On your screen you can see point number 2 is difficulty in storing value. Yes, जब मैं कह रहा हूं डिफिकल्टी इन स्टोरिंग वैल्यू तो आप इसको ऐसे समझ सकते हैं कि आज जैसे पैसा है, I pray to God आप सब अपनी जिंदगी में करोड़ों कमाएं, करोड़ों से भी ज्यादा कमाएं। तो आज अगर आपके पास ज्यादा पैसा है तो आप पैसा संभाल के रख सकते हो। सर हाँ, अच्छा आप तो उल्टा बताएं, पैसा संभाल के तो रख सकते हो, लेकिन पैसा कहाँ संभाल के रखना है अगर आपको उसकी अक्कल है। जैसे कैसे बैंक में एफडी करवा दूं, या किस तरह से बॉन्ड्स बाय कर दूं, या किस तरह से शेयर बाजार में इन्वेस्ट करूं, या कौन सी प्रॉपर्टी खरीदूं, या किस तरह से पैसे को इन्वेस्ट करके संभालूं। If you have that sense तो उल्टा संभाल के पैसे का वैल्यू बढ़ जाता है। अब मैंने कहा पैसे का वैल्यू तो संभाल के उल्टा बढ़ जाता है। We can store money and we can increase the value of money if we store it properly. अब हम पुराने ज़माने में चले चलते हैं, Barter system में पैसा तो था नहीं, तो मेरे पास मेरी वेल्थ के नाम पे क्या था? आज मेरे पास मेरी वेल्थ के नाम पे 5 गाय है, 4 बफेलोज है, मेरे पास 5000 केजी वीट है, 2000 केजी राइस है। ओके रुको, ज़्यादा होशियारी मारने की कोई ज़रूरत नहीं है। आज जो आपके पास है कल आपके पास हो ना हो, that is कल हो ना हो। सर आप डरा रहे हो कि कुछ बता रहे हो? सिंपल समझा रहा हूँ, कुछ डरा नहीं रहा। ये जो चीज़ आज आपके पास है कल इसकी वैल्यू ज़ीरो भी हो सकती है। कैसे? तो वीट, वीट कोई लाइफ लॉन्ग रहने वाला नहीं, राइस कोई लाइफ लॉन्ग रहने वाला नहीं, काउज एंड बफेलो किसी ना किसी दिन ओल्ड हो जाएँगे और डाई भी हो जाएँगे। सो राइट now अगर आपके पास पैसा है तो वो पैसे की वैल्यू ज़ीरो नहीं होने वाली, लेकिन उस ज़माने में अगर आपके पास गुड्स थे, अगर गुड्स के बदले में आपने गुड्स लिए हैं और आपने कुछ अच्छा सा प्रोड्यूस करके अच्छा खासा गुड्स इकट्ठे किए हैं, तो आपके गुड्स आप लाइफ लॉन्ग स्टोर नहीं कर सकते। इसी को कहते हैं difficulty in storing value. Let us start reading. See on the screen, there was an increasing problem in storing exchange value. Sir ये फिर लोग ये सिस्टम यूज ही क्यों करते थे? पता है लोग सिस्टम क्यों यूज करते थे? क्योंकि उस जमाने में कोई ज़्यादा कुछ बनाता ही नहीं था। मैंने दो चार चीज़ें बना ली, तुझे दो तीन दे दी, एक मैंने यूज़ कर ली, बाकी की दो तीन तूने किसी और को दे दी, उसने किसी और को दे दी। तो क्या रहता था, जिंदगी चलता था सिंपल विलेज लाइफ। अब के ज़माने में क्या है पता है, we make excessive goods, industrial production is in tons. तो अब एक्सचेंज इसके लिए डिफिकल्ट है। Let us continue. For example, a farmer may exchange wheat for pair of shoes, चलो ठीक है, या cloth, but when productivity increases, he rises the productivity, he produces more wheat. अब पता है मेरे पास उतना ही वीट था कि खाली शूज और क्लोथ ले लेता तो चलता था, अब मेरे पास ज़्यादा वीट है। So if he produces more wheat, then there arises a problem of storing surplus wheat. अब एक्स्ट्रा वीट कहाँ करूँ, एक्स्ट्रा है वीट मेरे पास। If wheat can be stored for a long period of time, at a future date such stock of wheat can be exchanged for new pair of shoes or clothes. अब क्या था, वीट तो अगर स्टोर हो जाता लाइफ लॉन्ग के लिए तो कल जब मेरे शूज़ पुराने हो जाते तो मैं नए शूज़ ले लेता, अब वो तो होना नहीं है। So it is im-, it is practically impossible to store the wheat for a long period of time. Wheat को संभाल के रखना पॉसिबल नहीं है। When an individual produced on a large scale through one's own efforts, ये तो ये हो गया, पता है मैं मेरी मेहनत करके बहुत सारा गुड्स वगैरह बना दिया, मैं बहुत अमीर हो गया। He had to exchange that product instantaneously. अपने गुड्स मुझे बेचने पड़ेंगे, किसी ना किसी को देने ही पड़ेंगे, क्योंकि खुद के पास रखूंगा तो उसकी कोई वैल्यू नहीं है। For goods and services, it was otherwise difficult to store surplus goods और store exchange value of these goods. तो अब हमने सेकंड पॉइंट भी फिनिश कर लिया है, it is problem in storing value, that is difficulty in storing value. उसका मतलब होता है हम इसकी वैल्यू स्टोर नहीं कर सकते। Now let us start with our third point. Third point का heading, it says problem of measurement of value. Sir problem of measurement of value को आप कैसे समझाएंगे? यस, आप मुझे बताइए मेजरमेंट ऑफ वैल्यू क्या होता है?
Okay, आप सही गेस कर पा रहे हो। एक अगर आप कोई पार्ले जी का पैकेट लेने जाते हैं तो उसका value A B C D E या दुनिया के लास्ट इंसान तक के लिए भी सेम ही रहता है। So today we measure the value of a Parle G biscuit packet in terms of money और वो वैल्यू सबके लिए सेम है। अच्छा, student A B C D E या दुनिया का कोई भी एक स्टूडेंट अगर मेरे क्लास पे आके मेरे से ट्वेल्थ स्टैंडर्ड पढ़ना चाहता है तो if I say that the fees amount is X, so that amount is X for everyone. दुनिया में हर एक को वो एक्स ही पे करना है, ना मैं किसी से ज्यादा लेने वाला हूं ना किसी से कम। So today when we are measuring the value of mon-, value of goods in terms of money, value remains same for all. But barter system में मनी नहीं होता था, पैसे जैसी कोई चीज़ थी नहीं, तो एक्सचेंज कैसे होता था? आप अपनी चीज़ लाइए, बदले में मेरी चीज़ ले जाइए। तो क्या है, समझो आज मेरा मूड बहुत अच्छा है तो मैंने ऐसा कर लिया कि मैं मेरी वाली चीज़ आपको दे दी, बदले में आपकी चीज़ ले ली, और ठीक है आज आपसे आपने जो दिया वो थोड़ा बहुत भी ले लिया तो चलेगा, कंफर्टेबल, ठीक है। तो like today the value was less. अच्छा कल आप आए, कल मेरा मूड ठीक नहीं था, या मुझे ऐसा लग रहा है, अब ध्यान से सुनिएगा, अब मुझे ऐसा लग रहा है कि आपकी चीज़ अब मेरे इतने काम की नहीं है, और yesterday when I consumed your thing I found that the thing is not worth that. तो आज मैं आपको बोल सकता हूँ चल जा, चल जा, या तेरी चीज़ दे रहा है तो बदले में अब मैं मेरी चीज़ सिर्फ इतनी ही दूंगा, या तुझे मेरी चीज़ चाहिए तो बदले में तेरी चीज़ डबल लूंगा। तो you know there was no fix measurement of value. So the point says difficulty, that is problem in measuring value. Let us start reading. When the world moved toward division of labor and specialization, problem of measuring value of goods and service on equal basis arose. Sir, equal basis arose, exactly this is what I explained you. पुराने ज़माने में जब ऐसा था, चलो वीट था, राइस था, तब तक ठीक था, चल यार वन के जी वीट देता हूँ, बदले में हाफ के जी राइस दे देना, तो पूरी दुनिया के लिए वो रेट होता था। अब पता है क्या, wheat hundred varieties, rice another hundred varieties. अच्छा दुनिया में खाली वीट राइस नहीं है, दुनिया उससे आगे आ चुकी है, दुनिया में वीट राइस के अलावा भी बहुत सारी चीज़ें आ चुकी हैं। तो कितनी चीज़ों के साथ एक्सचेंज रेट याद करूं, खाली एक्सचेंज रेट याद करूं कि बिजनेस करूं? So now for example it was very easy to remember, easy to exchange wheat for rice, also to maintain their rates, exactly what I said. ये बहुत ईजी था कि वीट और राइस का एक्सचेंज रेट फिक्स किया जाए, but an economic development, with economic development Uh, this economic development took place, several goods and services started getting exchanged. बहुत सारी चीज़ें आ गई। This made exchange of products like wheat with other goods and all these things became difficult. अब एग्जाम्पल आप अपना बना के लिखिए या ये वाला भी लिखिए, it will do. Example is if 20 kgs of wheat can be exchanged for 40 kg of rice, 10 meter of cloth, 1 kg of ghee, then how much cloth will you get for 1 kg of ghee? पता है ये पढ़ के मुझे ऐसा फील हो रहा है ए बी का मामा है, बी सी का चाचा है, डी फलाना है, ई डिंगना है। तो आप मुझे बताइए अब ए और ई कैसे रिलेटेड है? You know, इस तरह के रिलेशनशिप पजल पढ़ के आप सोचते रहते हैं कि इनके बीच में रिलेशन क्या है। तो यहाँ भी बिजनेसमैन यही करता होगा, वीट का इतना दिया, राइस का कितना, शूज़ का कितना, क्लोथ का कितना, इसका कितना, उसका कितना। अच्छा, और ये कितना की लिस्ट पूरी नहीं होने वाली क्योंकि दुनिया में रोज़ नई चीज़ें आ रही हैं। So it was a big, it, this system was good till there was old village system. अब ये सिस्टम सही नहीं है। So it is problem posed is faced, the need of common measure of value of goods, uh, as a goods to compare and assess is to check the value of goods against each other. So finally we are concluding these difficulties led to origin of money. जब ये सिस्टम में प्रॉब्लमें दिखी और इन प्रॉब्लमों को सॉल्व करने की इच्छा पैदा हुई तो एक नई चीज़ का जन्म हुआ। उस नई चीज़ का नाम है मनी, जो हमारा चैप्टर है। Money became a standard measure of value and common denominator of trade. Let us now sum up the class. अब आप अपनी स्क्रीन पे ये आंसर का डेफिनेशन पोर्शन और सिर्फ 3 पॉइंट्स के हेडिंग देख पा रहे हैं। So now let us start referring that barter system meaning, say it with me, barter system, the system of exchange in which goods and services are exchanged against other goods and services is called barter system. Yes, तीन लिमिटेशंस की समरी अब याद करेंगे, हेडिंग याद करेंगे। Limitation 1, it says problem in double coincidence of want, that is आमने सामने वांट नहीं टैली होता था। Number 2, problem of storing value, and number 3, problem in measuring value. So आप ये आंसर अच्छे से लर्न करें और 5 मार्क्स को कैश करें। See you, take care.